हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome to SK Patel IAS academy. Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं BK Patel आप लोगों का फिर से वेलकम करता हूँ। आज के इस सेशन में हम छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक का अध्ययन करने वाले हैं, जो कि है छत्तीसगढ़ के लोक पर्व, छत्तीसगढ़ के तीज त्योहार। तो यदि आप छत्तीसगढ़ में CGPSC की तैयारी कर रहे हैं या सीजी VYAPAM की तैयारी कर रहे हैं या छत्तीसगढ़ के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें सिलेबस के रूप में छत्तीसगढ़ विषय है, तो यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिससे हमेशा से हर एग्जाम में प्रश्न जो है वो आपके पूछे गए हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम समझने वाले हैं छत्तीसगढ़ के तीज त्योहारों के बारे में हिंदू पंचांग के अनुसार। देखिए क्या होता है कि जनरली हम जिस कैलेंडर का यूज करते हैं वो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, दिसंबर तक का जो आपका कैलेंडर होता है, उस कैलेंडर के अनुसार कभी भी हमारे जो है तीज त्योहार जो है उनको निर्धारित नहीं किया गया है और वहां से प्रश्न भी आपका नहीं बनता है। तो जो हमारा हिंदी महीने होते हैं जो कि चैत्र, बैसाख, जेठ, आषाढ़ से लेकर के आपका फाल्गुन तक जाता है, उन महीनों के आधार पर, कृष्ण पक्ष के आधार पर, शुक्ल पक्ष के आधार पर अलग-अलग तिथियों में जो है अलग-अलग प्रकार के तीज त्योहार जो है वो आपका आयोजित होते हैं। बहुत सारे तीज त्योहार ऐसे हैं जो छत्तीसगढ़ के साथ-साथ राष्ट्रीय स्तर पर भी आयोजित होते हैं। कुछ तीज त्योहार आपको ऐसे मिलेंगे जो केवल छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति से ही जुड़े हुए हैं, जो केवल छत्तीसगढ़ राज्य में ही मनाए जाते हैं। कुछ तीज त्योहार ऐसे हैं जो कि केवल आदिवासी अंचलों में ही आपका मनाए जाते हैं। तो इसको आपको डिफरेंशिएट करके अलग-अलग पढ़ना है, रटना नहीं है, समझना है। समझने के लिए सबसे पहले आपको जो हिंदी महीने होते हैं, <clears throat> जो हिंदी में बारह महीने होते हैं, उनको पहले आपको समझना पड़ेगा। उनको समझने के बाद कृष्ण पक्ष क्या होता है, शुक्ल पक्ष क्या होता है, कौन सा पहले आता है, कौन सा बाद में आता है, किस पक्ष में कितनी तिथियां होती हैं, अमावस्या किसको कहा जाता है, पूर्णिमा किसको कहा जाता है, इन सभी को जब आप समझेंगे तब जाकर के तीज त्योहारों को आप अच्छे से याद कर पाएंगे, तीज त्योहारों के नामों को तिथियों से कनेक्ट कर पाएंगे। और जब आप इसको कनेक्ट कर पाएंगे तो ये आपको हमेशा लंबे समय के लिए याद रहेगा, क्योंकि हर तीज त्योहार के नाम जो है लगभग उनकी तिथियों से जुड़े रहते हैं। और केवल तिथियों का नाम और उन तिथियों में आयोजित होने वाले तीज त्योहार ही आपको नहीं याद रखने, आपको उन तीज त्योहारों को समझना है, उनको आत्मसात करते हुए चलना है कि उन तीज त्योहारों में एक्चुअल में क्या-क्या घटनाएँ होती हैं, किनको वो तीज त्योहार समर्पित होता है, उस दिन क्या-क्या एक्टिविटी वगैरह जो है आपका की जाती है। तो जब आप इसको डिटेल में समझेंगे तब जो है ये तीज त्योहार जो है आपको इजीली याद होंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो तीज त्योहारों का नाम तो जानते हैं, लेकिन उनके क्षेत्र विशेष में वैसे हर्षोल्लास के साथ उन तीज त्योहारों को नहीं मनाया जाता होगा, जिसके चलते उन तीज त्योहारों को वो अच्छे से इमेजिन नहीं कर पा रहे होंगे। रूरल एरिया, ग्रामीण क्षेत्र में तो इनको अच्छे से मनाते हैं, लेकिन जो आपके अर्बन एरिया है, शहरी क्षेत्र है, वहां पे धीरे-धीरे ये विलुप्ति की कगार पर भी चले जा रहे हैं। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में कोई भी एग्जाम हो, चाहे वर्तमान आने वाला एग्जाम हो, चाहे आपका भविष्य में आने वाला जो आपका एग्जाम हो, उस हर एग्जाम में जिसमें छत्तीसगढ़ है तो आपको ये डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। और यदि इस क्लास का पीडीएफ आपको चाहिए तो स्क्रीन के नीचे जो दो व्हाट्सएप नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, उसमें से जहां पे आपको फ्री कोर्स लिखा हुआ है उस पे आप व्हाट्सएप कीजिए और आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और जिन लोग पेड कोर्सेज के संबंध में जानकारी चाहते हैं उसके लिए भी स्क्रीन के नीचे जो है वो आपका नंबर है, आप उस पे हमको व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए क्लास की शुरुआत करता हूं मैं, और सबसे पहले हम जानते हैं हिंदी महीनों के बारे में। ठीक है, अब लगभग मुझे लगता है कि जो छात्र जो है आपका प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी शुरुआत में कर रहे हैं, बहुत कम लोगों को ये हिंदी महीने जो है आपका याद होंगे। ठीक है, नॉर्मली आप जनवरी टू दिसंबर वाला महीना याद रखते हैं, लेकिन ये हिंदी महीने सबसे पहले आपको दिमाग में बिठाने पड़ेंगे। यदि ये याद नहीं है तो आप लोकपर्व को नहीं समझ सकते हैं, लोकपर्व को अच्छे से याद नहीं रख सकते हैं। ठीक है, ये बड़ा आसान है। सबसे पहले तो जो बारह माह होते हैं उसको छह छह माह में आप डिवाइड कर दीजिए। इसको याद करने का सिंपल तरीका यही है, कोई कोडिंग डिकोडिंग मत करना। भारतवर्ष में यदि आप रहते हो, हिंदी हो और हिंदी भाषी हो, तो आपको ये हिंदी महीने तो बिना कोडिंग के याद होना चाहिए। ठीक है, एक चीज मैं आपको बता दूं, कड़वा सत्य है, कोडिंग से आप छोटे मोटे एग्जाम तो निकाल सकते हो, हो सकता है प्रीलिम्स वगैरह क्रैक कर सकते हो, लेकिन जहां पे रिटर्न है, जहां पे मेंस है, जहां पे आपको मेरिट में आना है, सिलेक्शन लेना है, कोडिंग से बेटा ट्रिक वगैरह से सिलेक्शन नहीं हो सकता। सिलेक्शन के लिए गहन अध्ययन आवश्यक है, और गहन अध्ययन को बिना ट्रिक से कैसे याद रख सकते हैं, तो उसका एक ही तरीका होता है, रिवीजन।
रिवीजन ही इस फ़ील्ड में की पॉइंट है, मैं बार बार इस चीज़ को बोलता हूँ, उसके अलावा और कुछ भी नहीं, ठीक है? एक पुस्तक को अगर कोई पुस्तक सौ पेज का है, उसको दस दिन में अगर आप एक बार पढ़ते हैं तो फिर आप इस फ़ील्ड में गलत ढंग से पढ़ रहे हैं। आपको दस दिन में उस पुस्तक को कम से कम दस बार या कम से कम पाँच बार खत्म करना है, मतलब पाँच बार आपने रिवीजन कर लिया, ठीक है? तो कोई ट्रिक व्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको आप भाग कर दीजिए, मतलब दो भागों में बांट दीजिए, ठीक? शुरू का जो आपका छह महीना है क्या क्या होता है? चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, श्रावण को सावन भी कहते हैं, भाद्रपद, भाद्रपद को भादों भी जो है वो आपका कहा जाता है, आश्विन, आश्विन को क्वार भी कहते हैं, ठीक है? उसके बाद कुंवार या आश्विन, फिर कार्तिक, इसके बाद मार्गशीर्ष, इसको अगहन भी कहा जाता है या अग्रहायण भी कहते हैं, पौष छत्तीसगढ़ी में पूस भी कहते हैं, उसके बाद है आपका माघ और आपका फाल्गुन, ठीक है? तो शुद्ध हिंदी और थोड़ा सा छत्तीसगढ़ी, इसमें थोड़ा फ़र्क है। जैसे कि मैंने आपको बताया, चैत्र को देखिए चैत भी कहा जाता है, क्या कहते हैं? चैत। बैसाख को बैसाख ही कहते हैं, ज्येष्ठ को जेठ भी कहा जाता है, थोड़ा मैं छत्तीसगढ़ी टर्म में अगर लेते हुए चलूं तो, ठीक है। आषाढ़ को आषाढ़ ही कहते हैं, श्रावण को सावन भी कहते हैं, भाद्रपद को भादों कहा जाता है, क्या कहते हैं इसको? भादों। आश्विन, आश्विन को कुंवार कहते हैं, ठीक है। कार्तिक को कार्तिक कहते हैं, मार्गशीर्ष इसको अगहन, मार्गशीर्ष को क्या कहते हैं? अगहन। पौष को पूस कहते हैं, माघ को माघ ही कहा जाता है और फाल्गुन को फागुन, ठीक है, फागुन के महीना ऐसा भी जो है वो आपका बोला जाता है। तो इसको टुकड़े में आप याद रखें, चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादों, कुंवार, कार्तिक, अगहन, पूस, मांग, फागुन। छत्तीसगढ़ी में जो है वो आपका ऐसा कहा जाता है। शुद्ध हिंदी में देखें तो चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, ये छह महीने हो गए। फिर छह महीने कौन से हो गए? आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और आपका फाल्गुन, ठीक है। आई होप आप इसको याद कर लेंगे। अब देखिए क्या होता है, ये जो आपके आ, हिंदी माह है, ये हर माह तीस दिनों का ही होता है। नॉर्मली इंग्लिश में क्या होता है, मतलब अंग्रेजी कैलेंडर में कि कुछ महीने तीस दिनों के होते हैं, कुछ महीने इकतीस दिनों के होते हैं, फरवरी अट्ठाईस दिनों का होता है, चार साल में फिर वो भी आपका तीस दिनों का होता है। तो ऐसा विभेद हिंदी पंचांग में नहीं होता।
इसमें हर माह जो है वो आपका तीस दिनों का होता है और प्रत्येक माह पंद्रह पंद्रह दिनों के दो पक्षों में जो है वो आपका बटा रहता है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। उदाहरण के लिए जैसे कि चैत्र का महीना है, तो चैत्र का महीना कितने दिनों का है? तीस दिनों का है और ये दो पखवाड़े में दो पक्षों में बटा हुआ है। कितने कितने दिनों के दो पक्ष? पंद्रह पंद्रह दिनों के दो पक्ष। तो पंद्रह दिनों का जो एक पक्ष होगा वो कृष्ण पक्ष कहलाएगा और पंद्रह दिनों का जो दूसरा पक्ष होगा वो शुक्ल पक्ष कहलाएगा। इसको भी आप समझ लें तो आपको लोक पर्वों को याद रखने में आसानी होगी। तो ये जो हमारे बारह माह हैं वो बारह माह तो आपने याद रख लिए। अब ध्यान रखना बेटा कि जैसा कि मैंने आपको बताया प्रत्येक माह में दो पक्ष होते हैं, ठीक है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। एक पक्ष कितने दिनों का होता है? तो एक पक्ष पंद्रह दिनों का होता है। अब यहाँ पे ध्यान रखने योग्य बात यह है कि कोई भी महीना जो है जो कि थर्टी डेज का होता है, जिसमें पंद्रह दिनों का एक पक्ष होता है, फिर पंद्रह दिनों का दूसरा पक्ष होता है, जिसमें से एक कृष्ण पक्ष है और एक शुक्ल पक्ष है। पंद्रह दिनों का एक कृष्ण पक्ष है, पंद्रह दिनों का एक शुक्ल पक्ष है। पहली चीज आपको याद रखना है कि किसी भी महीने की जो शुरुआत होती है वो हमेशा कृष्ण पक्ष से होती है। महीने की जो शुरुआत होती है वो किससे होती है? कृष्ण पक्ष से। गांव में अंधियारी बोलते हैं, ठीक है, और शुक्ल पक्ष को अंजोरी बोलते हैं। तो कोई भी जो महीना होता है वो कृष्ण पक्ष से शुरू होता है। शुरू पंद्रह दिन उससे क्या रहते हैं? कृष्ण पक्ष। फिर बाद के जो पंद्रह दिन रहते हैं, या दूसरे शब्दों में कहूं तो सोलहवें से जो आपका तीसवां दिन रहता है, पंद्रह के बाद सोलह लग जाएगा ना, सोलहवें से जो आपका तीसरा तीस, तीस दिनों तक का जो रहता है वो रहता है आपका शुक्ल पक्ष। ये चीज क्लियर हुआ? तो याद रखेंगे कि हर महीने की शुरुआत कृष्ण पक्ष से होती है, पंद्रह दिनों का कृष्ण पक्ष चलता है, फिर पंद्रह दिनों का क्या चलता है आपका शुक्ल पक्ष चलता है, ठीक है। अब इसमें भी ध्यान रखना, क्या ध्यान रखना कि अमावस्या किस दिन होता है या किसको कहते हैं, वो कृष्ण पक्ष में आता है या शुक्ल पक्ष में आता है, कब आता है, पूर्णिमा क्या होता है, इसको भी आपको समझना है। तो इसके लिए मैंने ये चार्ट आपके सामने पहले से रखा है। बारह महीने मैंने फिर से यहाँ पे इंडिकेट कर दिए हैं, चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादों, कुंवार, कार्तिक, अघन, पौष, मांग, फाल्गुन। कोई भी महीना ले लो, तीस दिनों का होगा, पंद्रह दिनों का कृष्ण पक्ष शुरुआत में आएगा, फिर बाद का जो पंद्रह दिन होगा वो शुक्ल पक्ष होगा। अब ये पंद्रह दिन जो है वो इस प्रकार से बटे रहते हैं। जैसे ये मैंने एक पंद्रह दिनों का कृष्ण पक्ष आपके सामने रखा है, और उसके बाद ये पंद्रह दिनों का शुक्ल पक्ष। शुरुआत में क्या आएगा? कृष्ण पक्ष। ध्यान से समझते हुए चलिएगा। तो कृष्ण पक्ष जो है वो आपका शुरू होता है प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी। चौदहवां दिन क्या कहलाया? चतुर्दशी। पंद्रहवां दिन जो होगा कृष्ण पक्ष का वो पंचदशी नहीं कहलाएगा। कृष्ण पक्ष का जो पंद्रहवां दिन होता है उसी को अमावस्या कहा जाता है। ठीक है, कृष्ण पक्ष का पंद्रहवां दिन क्या कहलाता है आपका? अमावस्या। उदाहरण के लिए मैं मान लो चैत्र महीने को उदाहरण के रूप में ले लेता हूं, पहला जो हमारा महीना है, तो चैत्र महीने का कृष्ण पक्ष मैंने लिखा पंचमी। चैत्र महीने का कृष्ण पक्ष पंचमी, इसका मतलब होगा चैत्र महीने का कृष्ण पक्ष का पांचवा दिन। सप्तमी लिखूंगा सातवां दिन, नवमी लिखूंगा नौवां दिन, एकादशी लिखूंगा ग्यारहवां दिन, त्रयोदशी लिखूंगा तेरहवां दिन, चतुर्दशी लिखूंगा चौदहवां दिन। लेकिन अगर मेरे को पंद्रहवां दिन को बताना है, पंद्रहवां दिन को बताना है तो उसको क्या कहते हैं? अमावस्या। अर्थात किसी भी महीने का पंद्रहवां दिन, किसी भी महीने का, ठीक है, कोई भी मंथ रहेगा, एनी मंथ, किसी भी महीने का जो पंद्रहवां दिन होता है वो अमावस्या कहलाता है। ठीक है, और ये किस पक्ष के अंतर्गत आता है? कृष्ण पक्ष। मतलब अमावस्या जो है वो कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन है, ऐसा बोल सकते हो। अमावस्या क्या कह सकते हो कि कृष्ण पक्ष का कौन सा दिन हो सकता है? ये अंतिम दिन कहलाएगा, पंद्रहवां दिन मतलब अंतिम दिन। या किसी भी महीने का बीचों बीच का दिन भी पंद्रहवां दिन कहलाएगा, वो भी क्या कहलाएगा? अमावस्या। अमावस्या जैसे ही लगा कृष्ण पक्ष खत्म, अमावस्या के बाद आ जाएगा बेटा शुक्ल पक्ष। और शुक्ल पक्ष में भी वैसे ही चलेगा, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी। और शुक्ल पक्ष का जो पंद्रहवां दिन होगा, शुक्ल पक्ष का जो अंतिम दिन होगा, उसको कहते हैं पूर्णिमा। ठीक है, तो किसी भी महीने का पंद्रहवां दिन या बीच का दिन अमावस्या होगा और किसी भी महीने का अंतिम दिन पूर्णिमा होगा। भाई एक तरीके से देखोगे तो पूर्णिमा अंतिम दिन है ना, इसके बाद तो महीना खत्म, क्योंकि पूर्णिमा शुक्ल पक्ष का पंद्रहवां दिन है और महीने का तीसवां दिन है, अंतिम दिन है।
तो किसी भी महीने में अमावस्या लिखा हुआ है कि मान लीजिए सावन अमावस्या, मतलब आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करना चाहिए कि वो सावन महीने का बीचों बीच का दिन है। किसी भी महीने में पूर्णिमा जुड़ा हुआ है, जैसे सावन पूर्णिमा, मतलब समझ जाओ कि वो सावन महीने का अंतिम दिन है। सावन पूर्णिमा सावन महीने का कौन सा दिन होगा? अंतिम दिन होगा। सभी महीने में ये जो है वो आपका लागू होगा। तो ये चीज आप दिमाग में बिठा लीजिए। जिन लोगों को पता है अच्छी बात है, मैं तो उसी आधार पे पढ़ाता हूं कि आपको नहीं पता, ठीक है। तो देखिए क्या है, किसी भी महीने की शुरुआत कृष्ण पक्ष से होगी, पंद्रह दिन चलेगा, ठीक है। मान लो मैं ऐसा लिखा चैत्र महीने का शुक्ल पक्ष नवमी, मतलब ये चैत्र महीने का शुक्ल पक्ष का कौन सा दिन होगा? नौवां दिन होगा, ठीक है। तो कृष्ण पक्ष पंद्रह दिन चलेंगे, फिर पंद्रह दिन शुक्ल पक्ष चलेंगे। कृष्ण पक्ष में प्रथमा, द्वितीया, तृतीया से लेकर के चतुर्दशी, जब पंद्रहवां दिन आता है कृष्ण पक्ष का किसी भी महीने का, उसी को अमावस्या कहते हैं। मतलब अमावस्या किसी भी महीने के बीचों बीच का दिन होता है, पंद्रहवां दिन होता है और कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन होता है। उसके बाद ये पंद्रह दिनों का कृष्ण पक्ष खत्म हो जाता है, शुक्ल पक्ष लग जाता है, अंजोरी लग जाता है छत्तीसगढ़ी भाषा में मैं कहूं तो, और उसमें भी शुरुआत फिर शुक्ल पक्ष प्रथमा, द्वितीय, तृतीया करते हुए चतुर्दशी, और जब पंद्रहवें दिन जाता है तो शुक्ल पक्ष का पंद्रहवां दिन कहलाता है पूर्णिमा, ठीक है। तो पूर्णिमा लगा मतलब वो शुक्ल पक्ष का भी अंतिम दिन है, उस पूरे महीने का भी अंतिम दिन है, महीना खत्म। उसके बाद दूसरा महीना लगेगा, उस दूसरा महीने का फिर कृष्ण पक्ष आ जाएगा, ठीक है। अगर चैत्र की बात करें तो चैत्र में पूरा ये चक्र चलेगा, और चैत्र पूर्णिमा जब आया तो चैत्र महीना खत्म। फिर आ जाएगा वैशाख, वैशाख भी शुरू होगा कृष्ण पक्ष से, पूरा ये चक्र चलेगा। और जब वैशाख पूर्णिमा आया वो वैशाख महीने का अंतिम दिन है, वैशाख पूर्णिमा मतलब उस दिन वैशाख महीना खत्म। फिर क्या लग जाएगा? ज्येष्ठ। ऐसे ही पूरे बारह महीने जो है वो आपके चलते हैं, ठीक है। ये चीज मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गई होगी कि कृष्ण पक्ष क्या होता है, शुक्ल पक्ष क्या होता है, कौन सा पहले आता है, अमावस्या मतलब क्या है, पूर्णिमा मतलब क्या है। गॉट it. अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। अब अपने को क्या पढ़ना है, अब अपने को त्योहार जो है वो पढ़ते हुए जाना है। तो शुरुआत करेंगे हम किससे? चैत्र महीने से। चैत्र में क्या त्योहार है, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, ऐसे करते हुए पूरे बारह महीने के त्योहार आपको पढ़ने हैं। तो हर महीने को हम दो भागों में बांट करके अध्ययन करेंगे, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। जैसे अगर हम चैत्र महीना पढ़ते हैं तो पहले हम देखेंगे कि चैत्र महीने में कृष्ण पक्ष में कौन-कौन से त्योहार आते हैं, फिर हम देखेंगे कि चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष में कौन-कौन से त्योहार आते हैं।
ठीक है, जरूरी नहीं कि हर महीने के कृष्ण पक्ष में भी त्योहार हो, शुक्ल पक्ष में भी त्योहार हो। अब आप बाबूलाल चतुर्वेदी पंचांग खोल के देखेंगे तो आपको तो हर दिन कुछ न कुछ मिल जाएगा, लेकिन आपको उस दृष्टिकोण से नहीं देखना है, आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, महत्वपूर्ण त्योहारों को देखना है, छोटे-छोटे त्योहारों को नहीं देखना है। जो जो त्योहार महत्वपूर्ण है, छत्तीसगढ़ में महत्वपूर्ण है, भारत में महत्वपूर्ण है, आदिवासी अंचलों में महत्वपूर्ण है, ठीक है, ऐसे त्योहारों को आपको याद रखना है जो एग्जाम में सीधे तौर पर पूछे जाते हैं। तो जरूरी नहीं कि हर महीने का हम कृष्ण पक्ष भी पढ़ेंगे, हर महीने का हम शुक्ल पक्ष भी पढ़ेंगे। कुछ महीने ऐसे होंगे जिनमें कृष्ण पक्ष में कोई भी प्रमुख त्योहार नहीं रहता, केवल शुक्ल पक्ष में त्योहार रहेगा, तो केवल शुक्ल पक्ष का त्योहार पढ़ेंगे। ठीक है, कुछ महीने ऐसे रहेंगे जिसमें केवल कृष्ण पक्ष में ही प्रमुख त्योहार है, शुक्ल पक्ष में कुछ खास त्योहार नहीं है, तो उसमें केवल कृष्ण पक्ष को पढ़ेंगे। जनरली ऐसा होता है कि अगर हम भारतीय त्योहारों को देखें, छत्तीसगढ़ के तीज त्योहारों को देखें, अधिकांश आपको शुक्ल पक्ष में ज्यादा मिलेंगे। कृष्ण पक्ष में भी त्योहार है, लेकिन ज्यादा त्योहार आपको शुक्ल पक्ष में देखने को मिलेंगे। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कौन से महीने के बारे में। हमारा पहला महीना है कौन सा आपका चैत्र महीना। और चैत्र महीना जो है आपका, जानते हो हर महीने की जो शुरुआत होगी, जाहिर सी बात है किस पक्ष से होगी आपका, कृष्ण पक्ष से जो है आपका शुरुआत होगी। तो हिंदू नव वर्ष यहीं से चालू होता है, हिंदी नव वर्ष यहीं से चालू होता है, किससे, चैत्र महीने से। तो चैत्र महीने में जो है आपका, जो आपका कृष्ण पक्ष है, उस कृष्ण पक्ष की पंचमी को एक प्रमुख त्योहार होता है जिसको धूल पंचमी या रंग पंचमी कहते हैं। मेन मेन पॉइंट को मैं यहाँ पे लिखते हुए चलूंगा और जो डिटेलिंग कहानियां हैं, व्याख्या है, उनको बोलते हुए चलूंगा। तो केवल पीडीएफ के भरोसे मत रहिएगा, जो मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ उसको ध्यान से सुन करके दिमाग में बिठाइएगा। मैंने कहा कृष्ण पक्ष का कौन सा दिन आपको याद रखना है, पंचमी। इस पंचमी के दिन एक प्रमुख त्योहार होता है जिसको कहते हैं रंग पंचमी, या इसी को धूल पंचमी भी कहा जाता है। रंग पंचमी या इसको क्या कहते हैं, धूल पंचमी। ठीक है, इस दिन जो है गुलाल वगैरह से होली खेला जाता है, धूल वगैरह से होली खेला जाता है। अब जहां पे होली वर्ड आया, अधिकांश लोगों के दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर होली तो फाल्गुन महीने में आता है।
तो फिर ये कौन सी होली है? ये होली के बाद होने वाली एक होली है जो छत्तीसगढ़ के बहुत सारे क्षेत्रों में, भारत के बहुत सारे क्षेत्रों में, बनारस वगैरह में धूल से खेले जाने वाली होली, जो होली के पाँच दिन बाद होती है। मुख्य होली तो फाल्गुन में होता है। अब इसको समझाने के लिए मैं आपको पहले वाले चार्ट पे लेकर के चलता हूँ। ये देखो, यहाँ पे जो आपको बारह महीने दिखाई दे रहे हैं बेटा, इसमें जो हमारा अंतिम महीना है वो है आपका फाल्गुन महीना। इस फाल्गुन महीने का अंतिम दिन क्या होगा? अब इतना तो मैं आपको समझा दिया कि किसी भी महीने का अंतिम दिन क्या होता है, पूर्णिमा। मतलब फाल्गुन पूर्णिमा फाल्गुन महीने का अंतिम दिन होगा और उसी दिन होली होता है। फाल्गुन पूर्णिमा को ही क्या होता है? होली। मेन होली। देखो, हिंदुओं में दो प्रमुख त्योहार हैं, होली और दीपावली। दीपावली अमावस्या को होता है, होली पूर्णिमा को होता है। अभी मैं दीपावली पे डिस्कशन बाद में करूँगा, पहले होली की मैं बात कर रहा हूँ। फागुन महीना सुनते ही आप जान डालोगे कि होली तो फागुन में होता है, लेकिन फागुन में कब होता है? फाल्गुन पूर्णिमा को, या फागुन महीने के अंतिम दिन को, या हिंदी वर्ष के अंतिम दिन को। क्योंकि फागुन बारहवां महीना है, महीने का आपका पूरे वर्ष का अंतिम महीना है, और उसमें भी पूर्णिमा मतलब ये महीने का अंतिम दिन है। तो फाल्गुन पूर्णिमा फाल्गुन महीने का तो अंतिम दिन है ही, पूरे वर्ष का भी क्या है आपका अंतिम दिन है, और इसी दिन होती है होली। तो फाल्गुन के बाद या फाल्गुन पूर्णिमा के बाद फिर से कौन सा महीना लग जाएगा? फिर से कौन सा महीना लग जाएगा? चैत्र महीना। और चैत्र महीना जैसे ही लगेगा, महीने की शुरुआत किस पक्ष से होगी? कृष्ण पक्ष से होगी। महीने की शुरुआत तो कृष्ण पक्ष से होती है। और इस कृष्ण पक्ष में जो आपका पांचवा दिन होगा, पंचमी जो होगा, उसी को मनाया जाता है किस रूप में? धूल पंचमी के रूप में या आपका रंग पंचमी के रूप में। अब आपको समझ में आया? ठीक है, चूँकि हम पढ़ना चैत्र से शुरुआत कर रहे हैं तो मैं चैत्र से ही आपको पढ़ा रहा हूँ। फाल्गुन से तो पढ़ा नहीं सकता शुरुआत में, क्योंकि इसी क्रम में हम जाएँगे। लेकिन इस धूल पंचमी या रंग पंचमी को समझाने के लिए मुझे आपको ये अंतिम महीने को समझाना पड़ा कि फाल्गुन का अंतिम दिन है फाल्गुन पूर्णिमा, पूरे वर्ष का अंतिम दिन है फाल्गुन पूर्णिमा, जिस दिन होली होता है, और उसके पाँच दिन बाद पंचमी के दिन, लेकिन उस उस फाल्गुन के पूर्णिमा के जस्ट बाद क्या लग जाएगा? चैत्र का महीना लग जाएगा। और चैत्र महीने की शुरुआत किससे होगी? कृष्ण पक्ष। और इस कृष्ण पक्ष के पाँचवें दिन, पंचमी के दिन, धूल पंचमी या रंग पंचमी के रूप में जो है वो आपका मनाया जाता है। तो पहला जो हमारा महीना है चैत्र महीना, उसमें जो प्रमुख त्योहार है कृष्ण पक्ष में ही है, जो कि कृष्ण पक्ष के पाँचवें दिन पड़ता है। तो चैत्र माह के कृष्ण पक्ष पंचमी को धूल पंचमी या रंग पंचमी होता है। सामान्य होली से भिन्न इसलिए है, ऐसी मान्यता है कि इस दिन जो आपके देवी देवता होते हैं, ये देवी देवता होली खेलने आते हैं धरती पर, और देवी देवताओं के द्वारा जो है आपका होली खेला जाता है। ठीक है, <clears throat> समझ में आया? तो आपको प्रश्न कैसे पूछेगा? आपको प्रश्न पूछेगा, त्योहार का नाम दिया होगा, उल्टा पूछेगा। त्योहार का नाम दिया होगा कि रंग पंचमी, धूल पंचमी किस माह में आयोजित होता है? चैत्र माह में आयोजित होता है। और पंचमी वर्ड से ही ट्रेस कर लेना कि वो कृष्ण पक्ष पंचमी को होता है। क्लियर है? आगे बढ़े, ठीक। अब कृष्ण पक्ष में चैत्र महीने के इसी त्योहार को आपको याद रखना है। अब हमको पहुँच जाना है सीधे शुक्ल पक्ष में चैत्र महीने का। तो चैत्र महीने का जो अगला पक्ष है वो है हमारा क्या, आपका शुक्ल पक्ष। ठीक है। अब शुक्ल पक्ष भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। चित्र मैंने यहाँ पे रख दिया है, कई लोग चित्र को देख करके जो है समझ गए होंगे कि शुक्ल पक्ष में चैत्र महीने में क्या त्योहार पड़ता है। मैं आपको बता दूँ कि जो चैत्र महीने का शुक्ल पक्ष होता है उसमें इस शुक्ल पक्ष में बेटा शुक्ल पक्ष प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी से लेकर के नवमी तक नवरात्रि चलता है। प्रथमा से लेकर के नवमी तक क्या चलता है? नवरात्रि। इस नवरात्रि को चैत्र नवरात्रि भी कहते हैं। ठीक है, कंफ्यूज मत होना, क्योंकि हमारा जो है एक नवरात्रि कुंवार माह में होता है। जब मैं आपको कुंवार पढ़ाऊँगा या अश्विन माह जिसको कहते हैं वो मैं पढ़ाऊँगा, तब मैं आपको बताऊँगा कि कुंवार माह में क्या होता है, नवरात्रि होता है। यही एक्चुअल में मेन नवरात्रि यही है जिसमें दुर्गा माँ विराजित होती हैं, दसवें दिन दशहरा होता है। तो मेन नवरात्रि तो कुंवार नवरात्रि है, जिसमें बेसिकली किसकी पूजा होती है, माँ दुर्गा की क्या होती है, आपकी पूजा होती है। लेकिन पता होना चाहिए आपको कि साल भर में दो नवरात्रि होते हैं। चैत्र महीने में भी नवरात्रि होता है जो कि चैत्र नवरात्रि कहलाता है। इसमें भी जो आपके माता के दरबार हैं, अलग-अलग स्थान हैं, वहाँ पर भी जो है आपका माता का पूजन वगैरह किया जाता है। ये विशेष रूप से चैत्र नवरात्रि कहलाता है और मेन नवरात्रि कुंवार माह में होता है, कुंवार नवरात्रि। ठीक है। अब ये जो आपका चैत्र नवरात्रि है जो कि शुक्ल पक्ष में आयोजित हो रहा है, प्रथमा से लेकर के नवमी तक, इसका जो आपका नवमी होता है, उस दिन होता है राम नवमी। ठीक है, इसको कई बार पूछा एग्ज़ाम में कि भाई रामनवमी कब होता है, तो रामनवमी चैत्र नवरात्रि के नौवें दिन होता है। और चैत्र में नवरात्रि नवरात्रि आया मतलब हमेशा याद रखना नवरात्रि कृष्ण पक्ष में नहीं होगा, नवरात्रि हमेशा शुक्ल पक्ष में ही होता है। ठीक है, तो चैत्र माह का शुक्ल पक्ष का एक से लेकर के नौ दिन, प्रथमा से लेकर के नवमी चैत्र नवरात्रि कहलाता है। और जो नौवां दिन होता है, जो आपका नवमी होता है, ठीक है, उसको हम रामनवमी के नाम से जानते हैं। जवारा पर्व भी जो है वो आपका कहा जाता है। अब रामनवमी में ऐसा क्या है, ठीक है, ऐसी मान्यता है कि हमारे सृष्टि के जो पालन करता है भगवान विष्णु, ठीक है, भगवान विष्णु इसी दिन भगवान राम के रूप में जन्म लिए थे। ठीक है, इसी दिन भगवान राम जी का जन्म हुआ था अयोध्या में। ठीक है, तो राम के जन्म की पावन बेला को ही रामनवमी त्योहार के रूप में मनाया जाता है। तो भगवान विष्णु के ही रूप है वो। ठीक है, तो एक्चुअल में ये भगवान राम जी का बर्थडे है, क्या आपका रामनवमी। ठीक है, याद रहेगा ये चीज आपको, तो ये चीज आप याद रखिएगा। तो चैत्र महीने में बेसिकली आपको ये दो त्योहार याद रखने हैं। देख लीजिए कौन कौन से दो त्योहार आपको याद रखने हैं। एक तो याद रखना है आपको चैत्र महीने का कृष्ण पक्ष पंचमी को धूल पंचमी या रंग पंचमी होता है, जिसमें देवी देवताओं के द्वारा जो है वो आपको होली खेला जाता है। उसके बाद आपको शुक्ल पक्ष याद रखना है कि शुक्ल पक्ष में प्रथमा से लेकर के नवमी तक नवरात्रि है चैत्र महीने का, जो कि चैत्र नवरात्रि कहलाता है। नौवें दिन रामनवमी होता है, जिसमें श्री राम लला के जन्म की पावन बेला को यह त्योहार जो है आपका मनाया जाता है उस उपलक्ष्य में। ठीक है, चैत्र महीना हो गया। अब हम अगले महीने पे जाते हैं। अगला महीना है आपका वैशाख महीना। ठीक है, अब वैशाख महीने में देखिए मैंने यहाँ पे कृष्ण पक्ष इंडिकेट नहीं किया है। वैशाख महीना भी शुरू होगा किससे? कृष्ण पक्ष से। लेकिन वैशाख महीने में कृष्ण पक्ष में कोई विशेष त्योहार है ही नहीं, इसीलिए मैंने सीधा जंप कर दिया। और वैशाख महीने में आपको शुक्ल पक्ष का ही त्योहार याद रखना है। और वैशाख महीने में याद रखना है शुक्ल पक्ष की तृतीया को, शुक्ल पक्ष की तृतीया को होता है अक्षय तृतीया। शुक्ल पक्ष की तृतीया को क्या होता है? अक्षय तृतीया। इसको अक्ति भी कहते हैं, इसको अक्ति भी कहा जाता है। इस दिन विशेष रूप से आपका पुत्रा पुत्री विवाह होता है। क्या है ये बताऊँगा मैं आपको। पुत्रा पुत्री जो है वो आपका विवाह इस दिन होता है।
इस दिन जो है आपका खेतों में बीजों का छिड़काव भी किया जाता है, मतलब बीज बोए जाते हैं, कृषि कार्य की जो है वो आपका शुरुआत की जाती है। इस दिन दान वगैरह भी जो है वो आपका दिया जाता है। इस दिन नए आभूषण, वस्त्र वगैरह जो है वो आपके खरीदे जाते हैं। इस दिन किसी भी नए कार्य की क्या की जाती है, शुरुआत की जाती है। और इस दिन से विवाह भी जो है वो आपके शुरू हो जाते हैं। मतलब बोलना चाहिए मुहूर्त, विवाह का जो मुहूर्त होता है वो भी क्या हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। अब इतनी सारी चीजें मैंने आपको बता दी, थोड़ा सा मैं इसको डिस्क्राइब भी कर देता हूँ कि ये चीजें एक्चुअल में है क्या, क्या-क्या चीजें होती हैं। ठीक है, चित्र मैंने जो है आपका बनाया हुआ है यहाँ पे अक्षय तृतीया का, और मैंने यहाँ पे पुत्रा पुत्री विवाह को भी जो है वो आपका दर्शाया है। इसी पुत्रा पुत्री विवाह से जो है मैं आपका चालू करता हूँ। ठीक है, देखो महाभारत आप सभी ने देखा होगा, नहीं देखा है तो देख लो भाई। रामायण और महाभारत दो ऐसे हमारे प्रमुख ग्रंथ हैं, उनको तो आपको पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ सकते हो तो देखना चाहिए। मैंने भी पढ़ा नहीं है लेकिन देखा जरूर है। तो महाभारत की एक किदवंती है, एक बोल सकते हो कहानी है, जिसके अनुसार जो दुर्योधन की माता रहती है गांधारी, आपने सुना होगा दुर्योधन के पिता का नाम धृतराष्ट्र रहता है और उसकी माता कौन रहती है, गांधारी। तो ये बात उस समय की है जब गांधारी का विवाह नहीं हुआ था। ठीक है, तो ऐसा होता था कि गांधारी का विवाह जब किसी भी राजकुमार के साथ तय होता था या करते थे तो कोई ना कोई विघ्न जो है वो आपका उत्पन्न हो जाता था और गांधारी का विवाह ही नहीं हो पा रहा था। तो उस समय के जो आपके ऋषि थे उन्होंने ये सजेशन दिया कि पहले प्रतीक स्वरूप पुत्रा पुत्री का विवाह किया जाए, गुड्डा गुड़िया का क्या किया जाए, विवाह किया जाए, उसके पश्चात ही गांधारी का विवाह धृतराष्ट्र के साथ जो है वो आपका हो पाया। ठीक है, तभी से पुत्रा पुत्री विवाह की परंपरा जो है वो आपका चली आ रही है। बहुत सारी कहानियां मिलती हैं, एक ज्यादा जो मान्यता जिसको है वो मैंने आपको बताया। ठीक है, क्लियर है। साथ ही साथ इस दिन भगवान विष्णु और जो आपकी माता लक्ष्मी है उनकी जो है वो आपका पूजा की जाती है। पौराणिक ग्रंथों की माने तो इस दिन कोई भी किया गया शुभ कार्य अक्षय फल देता है।
इसी दिन से विवाह कार्य प्रारंभ होते हैं। इस दिन कोई भी किया गया कार्य, कोई भी दिया गया दान, उसका क्षय नहीं होता। अक्षय मतलब क्षय नहीं होना, मतलब वो लंबे समय तक जो है वो आपका चलता है। इसीलिए बहुत सारे लोग किसी भी नए कार्य की शुरुआत अक्षय तृतीया के दिन से ही करते हैं। मान्यता है कि इस दिन कोई भी कार्य आप शुरू करेंगे वो निर्बाध रूप से चलेगा, कोई भी दान आप देंगे वो उसका क्षय नहीं होगा। इसी तिथि से बहुत सारे मांगलिक कार्य जैसे विवाह वगैरह जो है शुरू किए जाते हैं, गृह प्रवेश लोग करते हैं, नए वस्त्र आभूषण की खरीदारी जो है वगैरह करते हैं, ठीक है, क्योंकि इस दिन कोई भी किया गया जो आपका कार्य जो प्रारंभ होता है उसको ऐसा माना जाता है कि उसका क्षय नहीं होता। साथ ही साथ जो किसान होते हैं इस दिन कृषि कार्य की शुरुआत के रूप में खेतों में जो है आपका बीज का क्या करते हैं, छिड़काव करते हैं। तो एक तरीके से देखोगे तो इस त्योहार का बहुत विशेष जो है वो आपका महत्व है। तो एग्जाम में कई बार पूछा है अक्षय तृतीया कब मनाया जाता है। तृतीया वर्ड से तो आप समझ जाओगे कि ये सीधी सी बात है, तृतीया को मनाया जाता है। और याद रखना शुक्ल पक्ष की तृतीया को, लेकिन कौन से महीने का, बैसाख महीने का। तो बैसाख महीने का शुक्ल पक्ष की तृतीया को अक्षय तृतीया के रूप में जो है वो आपका मनाते हैं। क्लियर है? ठीक। तो बैसाख महीने में आप इसी एक प्रमुख त्योहार को याद रखना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो चैत्र हमने देख लिया, बैसाख हमने देख लिया, अगला जो हमारा महीना है वो कौन सा महीना है, ज्येष्ठ का महीना। तो ज्येष्ठ महीने में अपने को कृष्ण पक्ष के भी त्योहार जो है वो आपका याद रखने हैं और ज्येष्ठ महीने में शुक्ल पक्ष का भी त्योहार जो है वो आपका याद रखना है। तो पहले हम ज्येष्ठ महीने में कौन सा आपका देख लेते हैं, कृष्ण पक्ष जो है वो आपका देख लेते हैं कि ज्येष्ठ महीने में कृष्ण पक्ष में क्या प्रमुख त्योहार आयोजित होता है। तो देखिए, कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन क्या कहलाएगा, अमावस्या। बता चुका हूं, कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन या महीने का पंद्रहवां दिन, महीने का बीचों बीच का दिन क्या कहलाता है, अमावस्या कहलाता है। तो जेठ अमावस्या को अमावस्या बोल दिया मतलब ऑटोमेटिक कृष्ण पक्ष आ गया। जेठ कृष्ण पक्ष अमावस्या ऐसा बोलने की जरूरत नहीं है। पूर्णिमा बोल दिया मतलब ऑटोमेटिक शुक्ल पक्ष आ गया, ठीक है। तो जेठ अमावस्या को वट सावित्री, कौन सा प्रमुख त्योहार, वट सावित्री की जो है वो आपका पूजा की जाती है। इमेज में आप देख पा रहे हैं इसको, ठीक है। क्या आपका वट सावित्री, ठीक। खास करके जो पति होते हैं इनकी लंबी आयु की कामना के लिए ये व्रत जो है रखा जाता है। साथ ही साथ संतान के लिए भी जो है ये व्रत रखा जाता है, लेकिन ज्यादातर पति की लंबी आयु की कामना के लिए इस व्रत को जो है वो आपका रखते हैं। अब इसको वट सावित्री इसलिए कहा जाता है, वट मतलब बरगद, बरगद के पेड़ की जो है वो आपका पूजा की जाती है, धागा वगैरह उसमें जो है वो आपका बांधा जाता है। लेकिन सावित्री शब्द किस लिए जुड़ा है? आपने सावित्री और सत्यवान की कहानी सुनी होगी, नहीं सुनी होगी तो मेरे मुंह से सुन लो। शॉर्ट में अगर मैं आपको बताऊं तो सावित्री का नाम आपने सुना होगा। इनके जो पति हैं सत्यवान, इनकी जो है आपका मृत्यु हो जाती है और सत्यवान का प्राण लेकर के जब यमराज जो है वो यमलोक जाते रहते हैं तो इनके पीछे पीछे चल पड़ती है कौन आपका सावित्री, और अपने पति के प्राण वापस मांगती है, उनको दोबारा जिंदा करने की जो है आपका उनके सामने यमराज के सामने याचना करती है और आ, ऐसा करते करते वो यमलोक तक भी जो है वो आपका चली जाती है। तो यमराज जो है उनकी इस स्नेह और भक्ति से प्रभावित होकर के उनको ये कहते हैं कि मैं आपके पति के प्राण तो वापस नहीं कर सकता, लेकिन कोई वरदान मांग लीजिए। तो सावित्री बुद्धिमान रहती है, उनको तो उनका पति ही वापस चाहिए। तो सावित्री क्या करती है, यमराज से सौ पुत्रों का वरदान मांगती है कि मुझे अपने पति से सौ पुत्रों, मतलब मुझे अपने पति से सौ पुत्र चाहिए। और यमराज कहते हैं तथास्तु, लेकिन यमराज साहब फंस जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि उनके पति से यदि उनको सौ पुत्र चाहिए तो पति को क्या करना पड़ेगा, जीवित करना पड़ेगा, और सौ पुत्र देने के लिए उनके पति को एक लंबा जीवन जीना पड़ेगा। तो सावित्री यहाँ पे चतुराई करते हुए अपने पति को जीवित तो करवाती ही है, एक लंबी आयु के लिए जो है वो जीवित करवाती है। ठीक है, तो इसी पौराणिक घटना के बाद से प्रतिवर्ष जेठ अमावस्या को महिलाएं अपने पति की लंबी आयु की कामना के लिए ये वट सावित्री का व्रत जो है वो आपका रखती हैं। तो जेठ के कृष्ण पक्ष में या जेठ अमावस्या में बेटा आप ये त्योहार जो है विशेष रूप से याद रखिएगा। ठीक है, वट सावित्री कब होता है? देखो कई कई जगहों में इसके तिथि में भी भिन्नता है, लेकिन जो सर्वमान्य तिथि है वो यही है, अधिकांशतः इसी तिथि को मनाया जाता है, जेठ महीने की अमावस्या को। तो जेठ में कृष्ण पक्ष आपने देख लिया। अब मैं आपको लेकर के चलता हूं जेठ महीने का शुक्ल पक्ष। ठीक है, अब आपके सामने मैंने एक इमेज रखा है, अब पता नहीं आप उस इमेज से जो है कनेक्ट कर पा रहे हैं कि नहीं या समझ पा रहे हैं कि नहीं मैं किस त्योहार को बताना चाह रहा हूँ। जेठ में जो आपका शुक्ल पक्ष है उसमें दसवां दिन याद रखना है, जेठ का शुक्ल पक्ष का दसवीं। तो जेठ माह में जो शुक्ल पक्ष की दसवीं है, इस दिन गंगा दशमी मनाते हैं। सरगुजा क्षेत्र में इसको विशेष करके जो है मनाया जाता है। हो सकता है आप जो मेरा ये लेक्चर देख रहे हैं आपके क्षेत्र में ना मनाया जाता हो, लेकिन यदि आप सरगुजा क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो वहां पे ये जरूर मनाया जाता है, ठीक है। और भारतवर्ष में भी बहुत सारे जगहों पर ये मनाया जाता है, खास करके नॉर्थ इंडिया में, ठीक। गंगा दशमी या इसको गंगा दशहरा भी कहते हैं। गंगा दशमी या इसको एक और नाम से जानते हैं क्या आपका, गंगा दशहरा। शॉर्ट में कहूं तो जो माँ गंगा है, गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की स्मृति में, गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की स्मृति में ये मनाते हैं। मतलब गंगा माँ गंगा नदी के रूप में जो इस पृथ्वी में आई, उसी स्मृति में इसको मनाया जाता है, ठीक है। थोड़ा अगर मैं डिटेल में बताऊं तो हर वर्ष जेठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को मां गंगा की पूजा अर्चना की जाती है। इस तिथि को ऐसा माना जाता है कि गंगा का पृथ्वी पर, मां गंगा का पृथ्वी पर अवतरण हुआ था। ऐसी मान्यता है कि इस दिन यदि आप गंगा स्नान करते हैं तो आपको दस प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है, या आपके दस प्रकार के पाप जो हैं वो आपके धुल जाते हैं। भागीरथ का नाम आपने सुना है। भागीरथ ने अपने पूर्वजों की आत्मा का उद्धार करने के लिए गंगा को पृथ्वी पर लेकर के आया, इसीलिए गंगा को भागीरथी भी कहते हैं, क्योंकि भागीरथ उनको लेकर के आए थे, ठीक है। जितने भी गंगा घाट हैं, जहां जहां भी गंगा घाट हैं, चाहे वो बनारस का हो, चाहे वो प्रयागराज का हो, जहां का भी गंगा घाट है, इस दिन गंगा घाट पर एक बड़ी जो है गंगा आरती होती है, भव्य गंगा आरती होती है। बहुत सारे श्रद्धालु वहां पे पहुंचते हैं, ठीक है। और इस दिन गंगा स्नान करते हैं ताकि उनके सारे पाप जो है वो आपका धुल जाए। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन जिस भी वस्तु की पूजा की जाए उसकी संख्या भी दस होनी चाहिए, जिस भी वस्तु का दान किया जाए उसकी संख्या भी दस होनी चाहिए, ठीक है। तो गंगा दशमी, गंगा दशहरा के बारे में इतनी बातें बेटा आप याद रखेंगे। तो ज्येष्ठ महीने में आपको मैंने दो त्योहार बताए। एक मैंने बताया जेठ अमावस्या को क्या होता है? वट सावित्री होता है, पति की लंबी आयु की कामना के लिए। डिटेल में मैंने आपको समझा भी दिया इसको। फिर मैंने आपको बताया कि जेठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को गंगा दशमी या गंगा दशहरा होता है, गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की स्मृति में। ठीक है, बाकी इसको भी डिटेल में मैंने आपको समझा दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, चैत देख लिया, ठीक है, चैत के बाद हमने बैसाख देख लिया, बैसाख के बाद हमने ज्येष्ठ देख लिया। अगला महीना है हमारा आषाढ़ का महीना। अब आषाढ़ में देखो मैंने फिर से कृष्ण पक्ष को स्किप कर दिया है। भाई आषाढ़ महीना भी शुरू किससे होगा? कृष्ण पक्ष से होगा। लेकिन मैंने कहा कि कुछ महीने ऐसे होंगे जिनमें कृष्ण पक्ष में कोई खास त्योहार नहीं रहेगा, तो हमको उसको स्किप करते हुए चलना है। तो इस आषाढ़ महीने में हम सीधे देखते हैं कि आपका शुक्ल पक्ष, ये बहुत ही महत्वपूर्ण महीना है और चित्र देख करके आप समझ गए होंगे कि मैं एक्चुअल में किस त्योहार के बारे में बात कर रहा हूँ, रथ यात्रा के बारे में बात कर रहा हूँ। छत्तीसगढ़ी भाषा में इस त्योहार को रथ द्वितीया कहते हैं। रथ द्वितीया क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो रथ यात्रा होती है आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष के द्वितीया को होती है। आषाढ़ माह का शुक्ल पक्ष का जो आपका द्वितीया है उसी दिन होता है आपका रथ यात्रा या रथ द्वितीया। तो नाम में द्वितीया इसीलिए जुड़ा हुआ है क्योंकि वो द्वितीया को होता है। कौन से महीने में? आषाढ़ महीने का शुक्ल पक्ष का आपका द्वितीया को होता है रथ द्वितीया। ठीक है, अब रथ यात्रा के बारे में तो बहुत सारे लोग जानते हैं कि एक्चुअल में ये भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। ठीक है, भगवान जगन्नाथ जो कृष्ण जी के ही रूप हैं, इनको जो है वो आपका समर्पित है। भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बलभद्र और उनकी उन दोनों की बहन सुभद्रा, ठीक है, इनका जो रथ निकलता है भगवान जगन्नाथ का, बलभद्र का और सुभद्रा का, तीन रथ होते हैं ना, इन्हीं की जो आपकी यात्रा है वो रथ यात्रा के रूप में आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया को मनाई जाती है। अब इसको लेकर के तो बहुत सारे जो है किदवंती हैं, जिसमें से प्रमुख किदवंती ये है। एक पुराण का नाम आप याद रखो, पद्म पुराण। पद्म पुराण, पद्म पुराण जो कि उड़ीसा में काफी फेमस है। पद्म पुराण के अनुसार एक बार ऐसा होता है कि भगवान जगन्नाथ की जो बहन है सुभद्रा जी, उन्होंने पूरे नगर का भ्रमण करने का इच्छा जताया, पूरे नगर को देखने का इच्छा जताया। तब भगवान जगन्नाथ अपने भाई बलभद्र और अपनी बहन सुभद्रा के साथ रथ पे बैठ करके पूरे नगर भ्रमण को निकले।
इस दौरान ये अपने मौसी के घर पहुँचते हैं और मौसी के घर जो है वो सात दिनों के लिए ठहरते हैं और फिर से वापस आते हैं। तो वही जो यात्रा है वो क्या कहलाती है? रथ यात्रा। वर्तमान में उनका जो मौसी का घर है वो पुरी में, जगन्नाथपुरी में गुंडीचा भवन के रूप में जाना जाता है। अब गुंडीचा वर्ड की क्या कहानी है इसको थोड़ा समझो, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसी गुंडीचा से एक वर्ड उद्घृत हुआ है जो कि है गोंचा। बस्तर में इसी रथ यात्रा को, इसी त्योहार को गोंचा पर्व के रूप में मनाते हैं। यहाँ पर भी रथ यात्रा होती है, लेकिन इसमें छात्र कंफ्यूज क्यों होते हैं? क्योंकि बस्तर में जो फेमस रथ यात्रा है वो दशहरे में होती है। ठीक है, दशहरे में जो आपका रथ यात्रा है होती है वो माँ दंतेश्वरी को समर्पित है। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं ताकि थोड़ा सा आप डिफरेंशिएट कर पाओ। बस्तर में ही, बस्तर का जो आपका रथ यात्रा होता है, एक रथ यात्रा दशहरे के समय होता है, बस्तर दशहरा में होता है। और दशहरा किस माह में होता है? कुंवार माह में होता है। जब दशहरा पढ़ाऊंगा तो फिर से वहां पे मैं आपको रिवाइज करा दूंगा। तो दशहरा में होने वाला रथ यात्रा या बस्तर में कुंवार महीने में होने वाला, दशहरा के समय होने वाला रथ यात्रा, ये मां दंतेश्वरी को समर्पित है। चूंकि पचहत्तर दिनों तक चलता है, है ना, तो ये ज्यादा फेमस है। तो इससे छात्र कंफ्यूज हो जाते हैं कि गोंचा पर्व भी वही कुछ होगा। नहीं, गोंचा पर्व भी रथ यात्रा ही है बस्तर क्षेत्र का, लेकिन ये किसको समर्पित है? भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। और ये कुंवार माह में ना होकर के सामान्य रथ यात्रा की भांति आषाढ़ माह में होता है। पहले ये चीज दिमाग में आप क्लियर कर लो कि बस्तर में भाई दो प्रकार की रथ यात्राएं हैं। एक रथ यात्रा जो मां दंतेश्वरी को समर्पित है वो कुंवार माह में दशहरे के समय होती है, और एक रथ यात्रा जो सामान्य सभी क्षेत्रों में होता है जो कि भगवान जगन्नाथ को समर्पित है वो आपका आषाढ़ माह में होता है। और इसी आषाढ़ माह की भगवान जगन्नाथ को समर्पित रथ यात्रा को गोंचा पर्व कहते हैं। अब मैंने गोंचा को जोड़ा था गुंडीचा वर्ड से कि गोंचा वर्ड एक्चुअल में गुंडीचा वर्ड से आया था। ये गुंडीचा भवन वर्तमान में जगन्नाथ मतलब पुरी में है, उड़ीसा में पुरी में है। और इसी गुंडीचा भवन में सात दिन तक भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की मूर्ति को रखा जाता है। ये पुरी के मेन मंदिर से निकलते हैं, फिर उसके बाद रथ यात्रा चलती है, गुंडीचा भवन जाते हैं, वहां पे सात दिनों तक काष्ठ मूर्तियों को, लकड़ी से बनी हुई मूर्तियों को रखते हैं। तो ये गुंडीचा वर्ड से ही गोंचा आया है, ऐसा माना जाता है। ये कहानी मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ, आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। तो बेटा मेन आपको समझना है कि गोंचा पर्व एक्चुअल में है क्या।
जो चीजें पहले से क्लियर हैं वो मैं आपको यहाँ पे फिर से लिख देता हूं कि गोंचा पर्व सामान्य होने वाला रथ यात्रा है जो कि भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। कौन से माह में होता है? आषाढ़ माह में होता है। आषाढ़ की शुक्ल पक्ष की द्वितीया को होता है, इसीलिए इसको रथ द्वितीया भी कहते हैं अधिकांश क्षेत्रों में। बट बस्तर में क्या कहते हैं? गोंचा पर्व कहते हैं, और ये विश्वविख्यात है। यहाँ पे मैंने कुछ चित्र वगैरह भी दिखाए हैं आपको, उसको मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ, ठीक है। अब बस्तर के गोंचा पर्व को समझने के लिए आपको थोड़ा सा बस्तर के इतिहास में जाना पड़ेगा, और बस्तर के इतिहास में इतिहास में आपको मैं एक वंश पढ़ाता हूं, काकतीय वंश। कौन सा वंश? काकतीय वंश, ठीक है। इस काकतीय वंश के एक राजा का नाम आपको याद रखना है, राजा पुरुषोत्तम देव। ये इतिहास की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और मैं जो पर्व त्योहार पढ़ा रहा हूं उसकी दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। काकतीय वंश पढ़ाने के दौरान मैं ये सारी घटनाओं को वहां पर भी डिटेल से पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ये काकतीय वंश के एक राजा है पुरुषोत्तम देव, ठीक है। पुरुषोत्तम देव ने जो है वो आपका पुरी की यात्रा की थी, ठीक है। पुरुषोत्तम देव जो है वो आपका कहाँ गए थे? पुरी गए थे, ठीक। तो राजा पुरुषोत्तम देव जो कि उस समय बस्तर के काकतीय वंश के शासक थे, तो मैं यहाँ पे पुरी बना दे रहा हूं। देखो ये मान लीजिए उड़ीसा का है ना, पुरी कहाँ है आपका? उड़ीसा में। तो राजा पुरुषोत्तम देव अपने साथ प्रजा को लेकर के, कुछ विशेष प्रजा को लेकर के पेट के बल सरकते हुए पुरी गए, ठीक है। कर नापते हुए, पेट के बल सरकते हुए वो आपका पुरी गए। जब वो पुरी पहुंचे उस समय पुरी के राजा थे राजा गजपति। पुरी के राजा कौन थे आपके? राजा गजपति थे। तो राजा गजपति ने बस्तर रियासत के राजा पुरुषोत्तम देव का भव्य जो है वो आपका स्वागत किया, ठीक है। और जब वहां से वे लौटे, जब पुरुषोत्तम देव यहां से वापस लौटे तो उनको क्या किया, पुरुषोत्तम देव को सोलह पहियों का रथ भेंट किया राजा गजपति ने।
और भी साथ में आभूषण वगैरह भेंट किए, लेकिन ये खास है। सोलह पहियों का रथ भेंट किया। साथ ही साथ राजा पुरुषोत्तम देव को उन्होंने रथपति की उपाधि भी प्रदान की। किसने? पुरी के राजा गजपति ने काकतीय वंश के बस्तर के राजा पुरुषोत्तम देव को जब वो वापस लौटे तो सोलह पहियों का एक रथ दिया, उनको रथपति की उपाधि प्रदान की, ठीक है। पुरुषोत्तम देव के साथ जितने भी ग्रामीण गए थे पुरी, आज वो जनजाति भतरा के नाम से जानी जाती है। वही जनजाति भतरा में है और वही जनजाति उड़ीसा में भी पाई जाती है। भतरा का शाब्दिक अर्थ होता है सेवक। सामाजिक दृष्टि से सबसे ऊँचा स्थान रखने वाली जनजाति है भतरा, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था कि रथपति की उपाधि प्रदान की, सोलह पहियों का रथ भेंट किया, जिसको लेकर के पुरुषोत्तम देव आ गए अपने क्षेत्र में बस्तर में। साथ ही साथ उन्होंने भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की लकड़ी की मूर्तियाँ, इनकी काष्ठ मूर्तियाँ भी भेंट की। किनको? राजा पुरुषोत्तम देव को। और वहीं से वापस आने के बाद राजा पुरुषोत्तम देव ने बस्तर में भी पूरी की भांति रथ यात्रा करने का निर्णय लिया, ठीक है। और ये भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की पूजा करने के लिए वो उड़ीसा से 360 आरण्यक ब्राह्मण परिवार को लेकर के भी आए। डिटेल पूछेगा तो ये भी पूछ देगा, ठीक है। तो इस कहानी को आप याद रखिए। अभी मैं और डिटेल में इसको और जाने वाला हूं और कनेक्ट करने वाला हूं कि ये गोंचा वर्ड कैसे आ गया, ठीक है। तो पहले याद रखिए कि पुरुषोत्तम देव पुरी के भ्रमण पर गए थे, मतलब पुरी जगन्नाथ जी के दर्शन पर गए थे, पेट के बल सरकते हुए गए। उनके साथ जो ग्रामीण गए थे वो आज भतरा कहलाए। वहाँ पुरी के राजा गजपति ने उनको रथपति की उपाधि दी, सोलह पहियों का रथ दिया और जगन्नाथ, बलभद्र, सुभद्रा की काष्ठ की मूर्तियाँ भी दी। इनकी पूजा के लिए अपने साथ वो 360 आरण्यक ब्राह्मण परिवारों को लेकर के आए, जो कि आज जो है आरण्यक ब्राह्मण समाज के नाम से जो है बस्तर क्षेत्र में जो है वो आपके जाने जाते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, थोड़ा सा और ध्यान देना। तो 16 पहियों का जो आपका रथ था, कितने पहियों का रथ? 16 पहियों का रथ। तो राजा पुरुषोत्तम देव जब अपने क्षेत्र में आए, बस्तर क्षेत्र में, तो इन्होंने 16 पहियों के रथ को दो भागों में जो है आपका विभेद कर दिया। 12 पहियों का एक रथ, ठीक है, 12 पहियों का रथ और चार पहियों का रथ।
दो भागों में उन्होंने जो है वो आपका इसको डिवाइड कर दिया। सोलह पहियों के रथ में एक रथ बनाया बारह पहियों का और एक बनाया आपका चार पहियों का। ये जो बारह पहियों का रथ है बेटा, ये माँ दंतेश्वरी को समर्पित किया गया। जो दस, बस्तर दशहरा होता है, जो कुंवार माह में होता है, उसमें ये रथ चलेगा माँ दंतेश्वरी को समर्पित। और चार पहियों का जो रथ है, इन्होंने इसको समर्पित किया भगवान जगन्नाथ को। तो जो सामान्य रथ यात्रा होती है भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की, जो आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष के द्वितीया को रथ द्वितीया को होती है, उसके लिए इसको आपका संरक्षित किया। ठीक है? तो ये दंतेश्वरी माँ को जो समर्पित होता है रथ यात्रा, ये तो बस्तर दशहरा को होने वाला रथ यात्रा है। और भगवान जगन्नाथ को समर्पित जो रथ यात्रा है, जो कि आषाढ़ माह में होता है, उसी को बस्तर में गोंचा पर्व कहते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये गोंचा शब्द कहाँ से आया। अब इसके पीछे भी बहुत सारी कहानी है। एक ऐसा जो है वो आपका कहा जाता है कि आप तो ये जान लिए कि बस्तर में रथ यात्रा की शुरुआत पुरुषोत्तम देव ने की, गजपति से लेकर के मतलब गजपति से रा, राजा गजपति से वो रथ लेकर के आए थे। लेकिन आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई पुरी में पुरी में रथ यात्रा की शुरुआत किसने की? यहाँ पे भी तो किसी ने शुरुआत की होगी ना, ठीक है। तो ऐसी मान्यता है कि उड़ीसा के एक राजा थे इंद्रद्युम्न। क्या नाम है? इंद्रद्युम्न। ऐसा कहा जाता है इन्हीं के द्वारा पुरी में रथ यात्रा की शुरुआत की गई। भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा की काष्ठ मूर्तियों की जो रथ यात्रा है, ये इंद्रद्युम्न के द्वारा जो है आपका शुरुआत की गई। इंद्रद्युम्न की पत्नी का नाम था गुंडीचा। इंद्रद्युम्न की पत्नी का नाम क्या था आपका? गुंडीचा, ठीक है। और इन्हीं के नाम पर गुंडीचा भवन भी है पुरी में। और ऐसा माना जाता है कि इसी गुंडीचा वर्ड से व्युत्पत्ति हुई है गोंचा वर्ड की, क्योंकि गोंचा शब्द और गुंडीचा के प्रोनाउंसिएशन में समानता है। तो उड़ीसा में गुंडीचा कहा जाने वाला, गुंडीचा पर्व भी कहते हैं, रथ यात्रा को उड़ीसा में गुंडीचा पर्व भी कहते हैं। तो उड़ीसा में गुंडीचा पर्व कहा जाने वाला यह जो आपका पर्व है, कालांतर में बस्तर में गोंचा पर्व कहलाया। बहुत सारी कहानियों को मैं लिंक करते हुए जा रहा हूं, अगर कुछ चीज मिसिंग हो जाए तो आप वीडियो को बैकवर्ड फॉरवर्ड करके देख लेना, लेकिन इस चीज को अच्छे से समझ लेना, ठीक है। इतना चीज क्लियर हो गया आपका कि भाई राजा पुरुषोत्तम देव ने यहाँ पे शुरुआत करवाया और इसको जो है आपका गोंचा पर्व क्यों कहते हैं, ठीक। अब देखिए अलग क्या है।
सामान्य क्षेत्रों से बस्तर में होने वाला जगन्नाथ रथ यात्रा या गोंचा पर्व अलग क्या है? तो अलग है यहाँ पे प्रयोग होने वाली तुपकी। ये चित्र आप देख पा रहे हैं, एक आदिवासी ग्रामीण कैसे ऐसे बंदूक नुमा कुछ चीज पकड़ा हुआ है, वो है तुपकी, जिससे धमाके की आवाज आती है। यहाँ पे चित्र में आप देख पा रहे हैं। अब इसके बारे में थोड़ा समझिए। बस्तर में जो गोंचा पर्व होता है, जो कि भगवान जगन्नाथ को समर्पित है, इसमें भगवान जगन्नाथ को तुपकी से सलामी दी जाती है। ये अनूठी परंपरा केवल बस्तर क्षेत्र में जो है वो आपका होती है। अब ये क्या चीज है आप थोड़ा समझना। बस्तर क्षेत्र के जो आपके आदिवासी हैं, भगवान जगन्नाथ का आभार इस तुपकी को चला करके व्यक्त करते हैं। ये तुपकी जो है बांस की पोली नली, मतलब बांस की खोखली नली प्लस देखो ये बांस का खोखली नली दिख पा रहा है, आई थिंक आपको इमेज में दिख पा रहा होगा, और ऊपर ताड़ के पत्ते प्लस ताड़ के जो आपके पत्ते होते हैं, इनको मिला करके ये तुपकी जो है वो आपका बनाई जाती है। ठीक है, तुपकी का शाब्दिक अर्थ होता है छोटा तोप। तुपकी का शाब्दिक अर्थ होता है कि आपका तोप, छोटा तोप। ठीक है, और तुपकी एक्चुअल में ये शब्द बना हुआ है तुपक वर्ड से, और तुपक पर्यायवाची होता है बंदूक का। तो आदिवासी अंचल में बंदूक को तुपक कहते हैं, और बंदूक सरीके जो संरचना बनाई गई वही कहलाई कि आपका तुपकी या छोटा सा तोप। तो बांस की नली और ताड़ के पत्ते से ऐसा छोटा तोपनुमा उपकरण तैयार किया जाता है, और इसमें गोली के रूप में एक फल का प्रयोग करते हैं। ये फल आप देख पा रहे हो, ये फल इसकी गोली है। इस गोली या इस फल का नाम है पेंग फल। इस फल को क्या बोलते हैं? पेंग फल, या इसको मलकांगिनी फल भी कहते हैं, मलकांगिनी फल, क्योंकि ये मलकांगिनी नामक एक जंगली लता होता है, एक जंगली बेल होता है। उस मलकांगिनी नामक जंगली बेल में ये पेंग फल आपका अंगूर के गुच्छे नुमा संरचना के रूप में ऐसा पाया जाता है। इसको तोड़ तोड़ करके इसके अंदर डालते हैं और जोर से प्रेशर लगाते हैं, ताकत के साथ चलाते हैं तो धमाके की आवाज आती है और भगवान को भी इसे सलामी दी जाती है और आदिवासी अंचल में स्त्री पुरुष भी एक दूसरे पर इसको जो है वो आपका चलाते हैं। ठीक है, ये मलकांगनी नामक लता जो है खास करके आषाढ़ के महीने में बस्तर के जंगलों में इस फल का मतलब प्रोडक्शन करती है, वहाँ पे ये फल जो है बस्तर के जंगलों में जो है वो आपका पाया जाता है। तो ये खास है बस्तर के आषाढ़ में होने वाले रथ यात्रा या गोंचा पर्व के बारे में कि वहाँ पे बाँस और ताड़ वृक्ष से बनी हुई तुपकी और उसके अंदर पेंग फल या मलकांगनी फल को डाल करके धमाके से सलामी देना, ये आपका खासियत है गोंचा पर्व का। और डिटेल में जाएँगे तो ये जो <clears throat> तुपकी होती है, ये जो तुपकी होती है, एक विशेष क्षेत्र के आदिवासियों के द्वारा बनाई जाती है। बस्तर में एक क्षेत्र है नानगूर क्षेत्र। नानगूर क्षेत्र के जो आपके आदिवासी होते हैं, ये गोंचा पर्व या आषाढ़ महीने आने के दो महीने पहले ही इस तुपकी को बनाना जो है वो आपका प्रारंभ कर देते हैं। ठीक है? तो इतनी बातें बेटा आपको याद रखनी थी गोंचा पर्व के बारे में। इससे ज़्यादा डीप और क्वेश्चन नहीं पूछेगा, अगर पूछ भी दिया तो वो आपसे क्या किसी से फिर नहीं बनने वाला, ठीक है? तो जेठ आ, हमारा जो आषाढ़ का जो आपका महीना था, इस आषाढ़ के महीने में हमने ये प्रमुख रूप से देखा, शुक्ल पक्ष की द्वितीया को रथ द्वितीया या रथ यात्रा होती है और बस्तर में इसको गोंचा पर्व के रूप में मनाते हैं, ठीक है? डिटेल में मैंने समझा दिया कि एक गोंचा पर्व एक्चुअल में है क्या, ठीक है? आगे बढ़ें, अगले महीने की ओर मैं जाता हूँ। अगला जो हमारा महीना है वो है श्रावण महीना, या फिर इसको हम क्या कहते हैं आपका सावन महीना जो है वो आपका कहते हैं। अभी सावन महीने के बारे में देखो क्या क्या याद रखना है। सावन महीने का मैंने कृष्ण पक्ष लिया है, एक्चुअल में कृष्ण पक्ष नहीं, सावन महीने में जो प्रमुख त्योहार है वो सावन अमावस्या को आता है। तो चूँकि कृष्ण पक्ष से संबंधित अमावस्या, इसीलिए मैंने यहाँ पे कृष्ण पक्ष हेडिंग दे दिया है। सावन माह की अमावस्या को प्रमुख त्योहार होता है हरेली या हरियाली, ठीक है। इसको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि निम्न में से किसको छत्तीसगढ़ का प्रथम तिहार या त्योहार कहते हैं, तो छत्तीसगढ़ अंचल में हरियाली को छत्तीसगढ़ के प्रथम तिहार की संज्ञा जो है वो आपका दी जाती है। अब इस त्योहार को लेकर के बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। इस त्योहार में देखो सबसे पहले तो ये किसानों का त्योहार है, कृषकों का जो है वो आपका त्योहार कहलाता है। अभी और डिटेल में मैं बताऊँगा आपको इसको। इसमें जो आपके कृषि उपकरण होते हैं, कृषि उपकरणों की साथ ही साथ जो ग्राम देवता होते हैं उनकी, साथ ही साथ जो आपके कुल देवता होते हैं उनकी पूजा वगैरह की जाती है, ठीक है। धरती माँ की पूजा की जाती है, धरती माँ की क्या करते हैं? पूजा करते हैं। गेड़ी वगैरह जो है आपका चढ़ा जाता है। नारियल फेंक प्रतियोगिता जो है वो आपका होती है। घरों के बाहर जो है नीम के झाड़ या नीम के पत्ते जो है आपका रखे जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन जादू, टोना, तंत्र, मंत्र जो है या फिर असुरी जो आपकी शक्तियाँ होती हैं, ये जो है एक्टिव रहती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है? देखिए, समझिए इसको कि सावन अमावस्या को हरेली का त्योहार छत्तीसगढ़ अंचल में बहुत ही हर्षोल्लास के साथ जो है वो आपका मनाया जाता है, ठीक? कारण क्या है कि छत्तीसगढ़ अंचल में इस त्योहार को प्रथम पर्व या प्रथम तिहार के रूप में मनाते हैं। जनरली क्या होता है, सावन मतलब गर्मी के बाद आने वाला सीज़न। तो भीषण गर्मी के बाद जो वर्षा होती है और उस वर्षा से जो हरियाली लिए हुए धरती होती है, तो उस हरियाली के प्रति, उस धरती माँ के प्रति कृतज्ञता प्रकट करने के लिए हरेली का त्योहार मनाया जाता है। मूलतः यह किसानों का, कृषकों का त्योहार है। धान की बुआई रोपाई करने के बाद जो किसान होते हैं अपने कृषि उपकरण, लौह उपकरण, बैल वगैरह आदि की पूजा करते हैं और अच्छी फ़सल की क्या करते हैं, कामना करते हैं। साथ ही साथ जो किसान होते हैं, गाँव के लोग होते हैं, इस दिन अपने ग्राम देवता, कुल देवता की पूजा करते हैं। गाँव में चीला, चौसेला, गुड़ के पकवान, अरसा वगैरह जो है वो आपका बनता है। यादव समाज के जो लोग होते हैं, उन लोग घर घर जा करके जो गाय, भैंस, बैल होते हैं, उनको नमक और जो बरगंडा या बगरंडा होता है, उसकी पत्तियों को खिलाते हैं। बगरंडा तो जानते होंगे, सभी ग्रामीण अंचलों से होंगे, ताकि रोग वगैरह से जो है आपका दूर रहें पशु वगैरह, ठीक है। साथ ही साथ यादव समाज के लोग हर घर के बाहर या गाड़ियों के बाहर या गाड़ियों पे, ट्रैक्टर वगैरह पे या जिनके पास जो भी है, उसमें नीम के झाड़, नीम के पत्तों पर, नीम के पत्तों को रखते हैं ताकि जो वर्षा से होने वाले या वर्षा ऋतु में होने वाले रोग हैं, उनसे लोग दूर रहें, है ना। बुरी शक्तियों से जो है आपका दूर रहें। इसके बदले में परिवार वाले उनको चावल, सब्जी, दाल वगैरह जो है वो आपका देते हैं। बच्चे जो है इस दिन गेड़ी चढ़ते हैं। शहरी क्षेत्रों में या ग्रामों में भी आपका गेड़ी का आयोजन होता है। नारियल फेंक प्रतियोगिता जो है आपका होती है। साथ ही साथ ये त्योहार जो है थोड़ा सा तंत्र मंत्र जादू टोने से भी जो है वो आपका संबंध रखता है। ऐसा कहा जाता है कि हरेली अमावस्या की रात को नहीं निकलना चाहिए। ग्रामीण मान्यताओं के अनुसार इस दिन जो आपकी बुरी शक्तियाँ होती हैं, वो जादू तंत्र टोने, टोना वोना ऐसा जो माना जाता है कि अपनी शक्तियाँ वो सिद्ध करती हैं। इसीलिए लगभग हर घर में, घर के बाहर गोबर से जो है आपका प्रेत बनाया जाता है और गाँव का जो बैगा रहता है, इन बुरी शक्तियों से बचाने के लिए गाँव को तंत्र मंत्र से बाँध के रखता है। तो ऐसी बहुत सारे चीज़ें इस त्योहार से जो है वो आपका जुड़ी हुई हैं। एक प्रमुख चीज़ मैं बता रहा हूँ जो पिछले दो एग्ज़ाम में पूछा गया है, इसी हरेली अमावस्या को जनजातीय क्षेत्रों में इसको अमुस तिहार के रूप में मनाया जाता है। अमुस तिहार, ये पूछ सकता है दोबारा फिर से। जनजातीय क्षेत्रों में इसी हरेली अमावस्या को अमुस तिहार के नाम से या अमुस तिहार के रूप में जो है इसको आपका मनाते हैं। तो सावन का कृष्ण पक्ष या बोल सकते हो सावन अमावस्या का ये आपका प्रमुख त्योहार है क्या आपका हरेली। अब मैं सावन में जाता हूँ अगले पक्ष की ओर जो कि है आपका शुक्ल पक्ष। तो चित्र को देख करके आप समझ गए होंगे कि सावन महीने के शुक्ल पक्ष में मैं आपको दो प्रमुख त्योहार बताने वाला हूँ, एक नाग पंचमी और एक आपका रक्षाबंधन। लेकिन कब कब होता है ये आपको याद रखना है। सावन में शुक्ल पक्ष के पंचमी को होता है नाग पंचमी। नाग पंचमी, अब नाम में ही पंचमी है मतलब ये आपका पंचमी को होता है। और शुक्ल पक्ष के अंतिम दिन या सावन महीने के अंतिम दिन क्या कहलाएगा? पूर्णिमा। सावन पूर्णिमा को होता है रक्षाबंधन, है ना? सावन के शुक्ल पक्ष पंचमी को नाग पंचमी और सावन की पूर्णिमा को या सावन महीने के अंतिम दिन को क्या होता है आपका रक्षाबंधन होता है। नाग पंचमी की बात कर लेता हूँ मैं थोड़ा सा। देखो क्या है कि नाग पंचमी भी हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। हिंदी पंचांग के अनुसार जो आपका सावन महीने का शुक्ल पक्ष का पंचमी है, उस दिन नाग देवता की पूजा की जाती है या सर्प की क्या की जाती है आपका पूजा की जाती है और नाग देवता को दूध से क्या कराया जाता है, स्नान कराया जाता है। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, कई स्थानों पर नाग को दूध पिलाने की भी परंपरा है जो कि गलत है। इससे क्या होता है कि सर्प कभी दूध नहीं पीते, ज़बरदस्ती जब उनको पिलाया जाता है पी तो लेते हैं, दूध को उनका शरीर पाचित नहीं कर पाता और कॉन्स्टिपेशन से उनकी मृत्यु भी हो जाती है।
ठीक है? तो शास्त्रों में नाग को दूध से स्नान कराने को कहा गया है, पिलाने को नहीं कहा गया है, ठीक है? तो ज़्यादा धार्मिक आस्था पे बात नहीं करते हैं। तो इस चीज़ को याद रखेंगे, सावन के शुक्ल पक्ष की पंचमी को नाग पंचमी होती है, जिसमें नाग देवता सर्प की पूजा की जाती है, दूध से उसका स्नान कराया जाता है। उसके बाद है रक्षाबंधन। भाई बहन का जो है ये आपका त्योहार है, ठीक है? भाई बहन के स्नेह का त्योहार है। अब रक्षाबंधन दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, रक्षा और बंधन। रक्षा बंधन का मतलब रक्षा का मतलब होता है सुरक्षा, ठीक है? बंधन का मतलब होता है बाध्यता मतलब भाई बहन की सुरक्षा करने के लिए बाध्य है, ठीक है? अब उसमें मैं क्या डिटेल में बताऊँ रक्षाबंधन में, ठीक है? बस तिथि याद रखना, रक्षाबंधन को कई बार एग्ज़ाम में पूछता है कि कब मनाया जाता है रक्षाबंधन? तो रक्षाबंधन सावन पूर्णिमा को मनाया जाता है, ठीक है? सावन पूर्णिमा लगा, उसके बाद जो है वो सावन महीना खत्म हो जाता है, उसके बाद भादों लग जाएगा, ठीक है? तो भाई बहन के प्यार का, स्नेह का प्रतीक है रक्षाबंधन, ठीक है? जिसमें भाई अपने बहन की रक्षा का वचन देता है, ये मनाया जाता है सावन पूर्णिमा को, ठीक? तो मैं इस सेशन को यहीं पे एंड कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा और बाकी जो महीने हैं उसको मैं अगले पार्ट में जो है वो आपका कवर करूँगा। I hope यहाँ तक सारी जो आपके तीज त्योहार है वो आपको समझ में आ गए होंगे। यदि इसी प्रकार आप मेरे साथ मिल करके छत्तीसगढ़ के विभिन्न एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स एकेडमी के द्वारा अवेलेबल हैं, ठीक है? CGPSC के सभी कोर्स, सीजी VYAPAM के सभी कोर्स, इंडिविजुअल होने वाले सभी एग्ज़ाम जो है उनके कोर्स अवेलेबल हैं, जिसमें सामान्य अध्ययन वाला जो आपका हिस्सा है, जीएस वाला जो आपका हिस्सा है, वो मेरे द्वारा ही अध्यापन जो है वो पूरी तरीके से कराया जाता है, each and every subject and every topic. तो इनके बारे में यदि आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो हमारा पेड कोर्सेज का व्हाट्सएप इंक्वायरी जो आपका नंबर है वो है seven four seven zero nine six double zero nine four. यहाँ पे आप व्हाट्सअप कीजिए, सभी कॉल रिसीव करना पॉसिबल नहीं है तो काइंडली व्हाट्सअप व्हाट्सअप करिए, वहाँ पे एकेडमी मैनेजर द्वारा आपको किसी भी कोर्स संबंधित हर जानकारी प्रदान कर दी जाएगी, ठीक है? तो आप जानकारी लेने के लिए भी मैसेज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप कोर्स में एडमिशन लें या ना लें, ठीक है? बाकी पीडीएफ वगैरह चाहिए तो स्क्रीन के नीचे दो नंबर हैं, एक आपका नंबर है nine six nine one one nine two three five nine जो कि फ्री ऑनलाइन कोर्स जो लिखा हुआ है, उस पर आप मैसेज कीजिए तो वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, या पीडीएफ किस लिंक पे मिलेगा उसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यदि आप पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी चाहते हैं, ध्यान रहे जिनको पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी चाहिए केवल वही इस नंबर पे क्या करें, व्हाट्सअप करें। मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.